नमस्कार आपक्चारिक कारवाई शुरू करने से पहले हम सभी की और से कुछ देर पहले मौरोकों में आये भूकम से प्रभावित लोगों के प्रती मैं अपने हार्दिक समवेदना प्रगट करना चाहता हूं हम प्रार्थना करते हैं कि सभी इंजड लोग श्रीग्र स्वस्त हो इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरोकों के साथ है और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुचाने के लिए तयार है Your Highnesses, Excellencies, G20 के President के तौर पर भारत आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस स्थम्ब पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातीसु हेवं अर्थात मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिस्चित किया जाए दाए हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आएए इस संदेश को याद कर इस जी ट्वेंटी समीट का हम आरंब करे 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपूर्ण समय है यह वो समय है जब बरसों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाइत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविन 19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम कोविर को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के प्रसिडेंड के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस global trust deficit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो नौर्थ और साउथ का डिवाइड हो इस्ट और वेस्ट की दुरी हो फूड फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो तेर्रिजम और साइबर सिकुरिटी हो हेल्थ एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स भारत की जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स जी ट्वेंटी बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से ज़्यादा शहरों में दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ आमंत्रिक यूनियू ट्रावड़ोच्छ लावठस अबस्ती है झामंत्रिक